बिग बॉस सीजन पंदरा आठ अगस से ओचीटी प्लाटफॉर्म पर शुरू हो रहा है और ऐसे में अब बिग बॉस से जुड़ी खबरे आने लगी हैं नाम आ गए हैं सामने टीवी के तीन बड़े मेल आक्टर्स के जो इस साल बिग बॉस सीजन पंदरा में एंट्री लेंगे और खबरों के माने तो इन में से कईयों ने अपने शो को भी छोड़ा है बिग बॉस का हिस्सा बनने के लिए तो वहीं दो आक्टर्स ने तो खुद कनफर्म करा है कि वो बिग बॉस में आ रही हैं क्या है पूरी खबर चली आपको बताते हैं टेली टॉकीज के इस रिपोर्ट में कि आखिर कौन-कौन से हैं वो कंटेस्टेंट या कौन-कौन से हैं वो टीवी आक्टर्स जो इस साल एंट्री ले रही हैं लेकिन अगर अभी तक आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर करें और बेल आइकन को दबाएं और दोस्तो इस लिस्ट में सबसे उपर जिसका नाम आ रहा है वो हैं कलर्स टीवी पर आने वाले शो छोटी सरदार्णी के सरब यानी की आक् विनेश की अच्छी खासी पैन फॉलोइंग है अपने रीसंट इंटिव्यू में खुद अविनेश ने इस बात का खुलासा करा है कि वो जल्द ही आने वाले एक रियाल्टी शो में नजर आने वाले हैं जिसके बात से ये बात कंफर्म हो गई है कि अविनेश शो का हिस्सा होंगे तो वहीं जो दूसा नाम सामने आ रहा है वो भी अपने आप में बहुत बड़ा नाम है और आक्टर ने खुद बदाया है कि उन्हें बिग बॉस सीजन 14 के दौरान भी अप्रोच किया गया था लेकिन उनकी आँकों की सरजरी होनी थी जिस वज़े से वो शो का हिस् के अंदर और उन्होंने खुद बताया है कि मेकर्स ने उन्हें अप्रोच किया है शो के लिए वो शो में आना चाहते हैं और वो इस साल शो में एंट्री ले रही हैं लेकिन जो तीसरा नाम है वो इन दोनों से भी बड़ा नाम है और हम बात कर रहे हैं टीवी के बड़े आ इंट्री लेने वाले हैं अरजुन ने खुद अपने डीसंट इंटर्वियू में बोला है कि उन्हें मेकर्स ने शो के लिए अप्रोच किया है लेकिन अभी तक उन्हें फैसला नहीं लिया और खबरों की माने तो अरजुन बिचलानी भी शो में आ रही हैं दोस्तों ये है टीवी के वो तीन अक्टर जो इस बार बिग बॉस का हिस्सा बनेंगे इसमें से किसको देखने के लिए आप हैं एक्साइट कमेंट्स में लिखें वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें